हे गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज के इस स्पेशल वोकैब शो में, जहां पे आप सभी के लिए प्रीवियस ईयर के टॉप 50 वर्ड्स में लेकर आया हूं और ये सारे वर्ड्स आपके एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने, हमेशा पूछे जाते हैं। एग्जाम आपका कोई सा भी हो, SSC का हो या इवन SSC के अलावा बैंकिंग में भी आप जा सकते हैं, तो ये एग्जाम हर प्रकार के एग्जाम में ये वर्ड्स आपको मिलेंगे। SSC में चाहे आपका CGL हो, CHSL हो, सीपीओ हो, MTS हो, जीडी हो या कोई भी एग्जाम हो, बैंकिंग में आपका चाहे आ, कोई सा भी बैंकिंग का हो, आईबीपीएस का हो, एसबीआई का हो, आरबीआई का हो, कोई भी एग्जाम हो, vocabulary तो vocabulary, और ये हर जगह के लिए जरूरी है दोस्तों। जरूर देखिएगा लास्ट तक, एक एक वर्ड मैं आपको ट्रिक से याद कराऊंगा। पैटर्न कुछ ऐसा अनोखा है कि आपको हर पांच के बाद जो फाइव वर्ड्स पढ़ाया होगा उसको आपसे पूछूंगा क्विज के पैटर्न में, चेक your knowledge के स्लाइड पे, और आपको उसमें आंसर करने को मिलेगा। ट्रस्ट मी, ये 50 वर्ड्स सब अभी याद हो जाएंगे, बस क्लास आपको लास्ट तक देखनी है बस। चलिए शुरू करते हैं। सो, प्यारे बच्चों, फर्स्ट ऑफ ऑल मेरी इतनी क्लासेस डेली होती है। यूट्यूब पे आप दो क्लासेस, सुबह आठ बजे एडिटोरियल और बारह बजे पीवाईक्यू सेशन, ये दो सेशंस अगर आप अटेंड करें इंग्लिश में बहुत इंप्रूवमेंट होगा, और ये दोनों फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों। सो वर्ड मीनिंग की सीरीज का सबसे पहला word expunge, E X P U N G E. Expunge means होता है मिटाना। एक्सपंज को एक पंच से याद रखिए, एक पंच मार दिया उसने, सब कुछ चेहरे से मिट गया। एक आदमी ने चेहरे पे कुछ लगा रखा था, चंदन लगा रखा था मान लीजिए, एक ने यूं करके पंच मारा, सब कुछ चेहरे से एक्सपंज हो गया, मिट गया, मिट गया, मिट गया। दूसरा वर्ड है जुबिलेशन, मींस होता है खुशी, उल्लास। उल्लास मींस होता है happiness, that is jubilation. Jubilation, जब से इस नेशन, जब से इस नेशन में हम रहने आए, हम उल्लास में रहते हैं। पहले एक आदमी पाकिस्तान में रहता था, हमेशा दुखी रहता था, जब से वो हिंदुस्तान नेशन में आया हमेशा जुबिलेशन में रहता। <coughs> एक और ट्रिक बताता हूं जुबिलेशन की, जो भी लोशन से याद रखिए, जो भी ये वाला लोशन लगाएगा वो बहुत ही जुबिलेशन में रहेगा, खुश रहेगा। ठंडी में लोशन आदमी लगाता है ड्राई स्किन खत्म करने के। तीसरा वर्ड है डिबार। डिबार मीन्स होता है प्रोहिबिट करना, रोकना। डिबार को देवर से याद देखिए, देवर, देवर। सीता जी को उनके देवर लक्ष्मण जी ने रोका था कि माते इसके आगे आप आगे मत आइएगा, तो देवर जो थे उन्होंने अपनी भाभी को उस रेखा को क्रॉस करने के लिए डिबार किया था, रोका था, रोका था, रोका था। चौथा वर्ड है दिस इज कॉन्ग्रीगेशन, मींस होता है assembly. Congregation that is assembly, समागम होना, इकट्ठा होना, उसे कॉन्ग्रीगेशन कहते हैं। कॉन्ग्रीगेशन कांग्रेस नेशन में बहुत ही ज्यादा इकट्ठी हो गई है। कांग्रेस हिंदुस्तान नेशन में पॉलिटिक्स करने के लिए इकट्ठी हो गई है। कांग्रेस का नेशन में कांग्रेगेशन हो गया लाखों की तादाद में। कांग्रेस का नेशन में कांग्रेगेशन हो गया लाखों की तादाद में। अगला वर्ड है मैमोथ। मैमोथ मींस हो गया विशाल का है, बहुत ही बड़ा। मैमोथ को मैम का माउथ से याद रखिए। कपिल शर्मा के शो में एक लड़की आती है, जिसके माउथ को लेकर कपिल शर्मा हमेशा कमेंट करता है। तो आप कह सकते हो मैम का माउथ बहुत ही मैमॉथ है, बहुत ही बड़ा है, बहुत ही बड़ा है, बहुत ही बड़ा है। सो मैमॉथ मींस हो गया बहुत ही बड़ा। पाँच वर्ड्स पढ़े, ये लिखे हैं आपके पाँचों वर्ड्स। अब एक एक करके चेक करेंगे हम। आज के पूरा सेशन इसी पैटर्न पे है। पाँच पढ़ो, पाँचों को चेक करो, याद हुआ कि नहीं। जैसे सबसे पहले एक्सपंज, एक्सपंज बोलते ही आपके दिमाग में तुरंत वो एक पंच याद आता होगा कि एक पंच पड़ा तो सब कुछ मिट गया, एक्सपंज मींस हो गया मिट जाना। दूसरा वर्ड जुबिलेशन, जो भी इस लोशन को लगाया उसको खूब ज्यादा जुबिलेशन मिली, अर्थात खुशी मिली। तीसरा डिबार, देवर ने क्या कर दिया, रोक दिया। या दीवार की एक और ट्रिक बना सकते हैं, दीवार से भी बना सकते हैं। एक परिवार था, ज्वाइंट फैमिली थी पहले, फिर वो अलग हो गए, उनमें बंटवारा हो गया, बीच में एक दीवार खड़ी कर दी ताकि वो एक दूसरे को इधर उधर आने से रोक सके, तो दीवार मीन्स रोकना भी हो गया। चौथा वर्ड कांग्रेगेशन, कांग्रेस नेशन में कांग्रेगेशन कर गई, इकट्ठी हो गई। मैमोथ, मैम का माउथ कैसा है, बहुत विशाल का है। मेरे प्यारे बच्चों पाँच वर्ड्स आपको पढ़ाए, एक बार बताइए फटाफट आपका स्कोर क्या है आउट ऑफ फाइव। क्या पाँचों याद हो गए आपको, हाँ या ना? फटाफट कमेंट में बताइए जल्दी से कि क्या पाँचों याद हो गए आपको। इसी पैटर्न पे आगे के 45 वर्ड्स और आप सीखेंगे। चलिए अगले पे आते हैं। नेक्स्ट वर्ड है this is hirsute. Hirsute means होता है रोएदार। हर सूट, हर एक लड़की ने, या ये कह लीजिए कि हर सूट, कोई भी सूट ले लीजिए, हर एक सूट कुछ दिन पहनने के बाद रोएदार हो जाता है, हर सूट हो जाता है। हर एक सूट कुछ दिन पहनो हर सूट हो जाता है, हर एक सूट कुछ दिन पहनो हर सूट हो जाता है, रोएदार हो जाता है, रोए रोए निकल आते हैं। फिर वर्ड है दिस इज डेलेटेरियस, मींस होता है हार्मफुल यानी हानिकारक। डेलेटेरी डाल की ट्री, डाल पे बैठ के ट्री के उसी को काट रहा था। एक व्यक्ति, आपने कहानी सुनी होगी कि जिस डाल पे बैठा है उसी को काट रहा है, है ना? तो डाल पे बैठ के ट्री के उसी को काट रहा है, ये उन्हीं के लिए डेलिटेरियस हुआ, उन्हीं के लिए हानिकारक हुआ, उन्हीं के लिए नुकसानदायक हुआ, उन्हीं के लिए हानिकारक हुआ। नेक्स्ट वर्ड है दिस इज ट्रवेल, मींस होता है बहुत ही ज्यादा दुख। ट्रेवेल मींस होता है बहुत ही ज्यादा दुख। ट्रेवेल को ट्रेवल से याद रखिए। आपने देखा अभी कि जो लोग ट्रेवल कर रहे थे उड़ीसा पे जो एक्सीडेंट हुआ, ट्रेन एक्सीडेंट, तो जो लोग ट्रेवल कर रहे थे एक्सीडेंट के बाद उनके परिवार को कितना ज्यादा ट्रेवल हुआ, कितना घोर दुख हुआ। ट्रेवल किया उन्होंने, ट्रेवल में पड़े परिवार वाले, ट्रेवल में पड़े परिवार वाले, उनकी डेथ हो गई और परिवार वाले ट्रेवल में हो गए। नेक्स्ट है वो मीन्स होता है कष्ट। एक लड़का गाना गा रहा था, वो लड़की बहुत याद आती है, तो याद कर रहा है क्योंकि इसको वो बहुत ही वो दे रही है, कष्ट दे रही है। <laughs> वो लड़की बहुत याद आती है, गा रहा है, वो उसको बहुत ही वो दे रही है, कष्ट दे रही है, कष्ट दे रही है। इसमें हो सकता है ट्रिक कुछ और भी हो, तो आप ये टेंशन मत लीजिएगा, जो मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूं, आप वीडियो सुनिएगा। ये आप, मैं ये तो रैंडमली तुरंत बना रहा हूं, ये कुछ दिन पहले बनाई थी, तो इसलिए रैंडमली जो आ रही है वो और बेहतर आ जा रहा है, ठीक है। तो जैसे मैंने देखा डब्ल्यू ओ ई, वो, वो मतलब होता है कष्ट, तो वो से याद आ गया, वो लड़की बहुत याद आती है, तो लड़की याद आती है इसको, हाँ, तो इसका मतलब इसको बहुत ज्यादा कष्ट हो रहा है। अगला वर्ड है this is bawdy. Bawdy means होता है अश्लील। आजकल देखिए एक्ट्रेस एक्ट्रेसेस जो होते हैं वो क्या करते हैं, बॉडी दिखाते हैं। एक्टर को छोड़िए, एक्ट्रेसेस अजीबो गरीब। अभी दीपिका पादुकोण ने देखा है कौन सी मूवी आई थी, वो शाहरुख खान के साथ वाली मूवी, कैसे अश्लील से गाने उन्होंने बना रखे हैं, मार्केट में बवाल मचा दिया। तो बॉडी दिखा दिखा के आजकल फिल्म बनाते हैं, इनकी फिल्में बड़ी अश्लील होती जाती है ये, तो बॉडी दिखा के बनाने वाली फिल्में बॉडी हो गई, अश्लील हो गई, अश्लील हो गई। चलिए चेक करते हैं फटाफट पांचों वर्ड्स। हर के सूट कैसे हो गए रोएदार। डेलेटेरियस, डेलेटेरियस डाल में तेरे बैठ के काट रहा, क्या हुआ? हानिकारक। ट्रेवल करता किसी ने और घर वालों को हुआ ट्रेवल, वो मीन्स हो गया बहुत दुख, और बॉडी मीन्स हो गया अश्लील। कम ऑन एवरीबॉडी, एक बार फटाफट बताइए इसमें क्या स्कोर आया, जल्दी कमेंट में, स्पीड से कमेंट में। बढ़िया, आगे बढ़िए। नेक्स्ट पे आइए। ग्रीन मीन्स हो गया बच्चों होपलेस, हॉरिबल इन मैनर, भयंकर होना। ग्रीम को गर्म से याद रखिए, इतना गर्मी था, हाय हाय गर्मी की नोरा फतेही जमीन में लेट, लोट, लोट गई, इतना गर्मी था, गिर पड़ी जमीन में, तड़प रही थी ऐसे ऐसे करके गर्मी की वजह से। तो आपने कहा कि गर्मी इतना ज्यादा है, हर आदमी ग्रिम सिचुएशन में पड़ा हुआ है, गर्मी से ग्रिम याद रख सकते हैं। गर्म है, बहुत गर्म है। हाँ, फिल्म एक्टर एक्ट्रेसेस भी गिर गिर जा रहे हैं जमीन पे, बताइए, गिर गिर के नाच रहे हैं क्योंकि खड़े नहीं रहा जा रहा है उनसे, हाय गर्मी। तो वो यानी कि वो बहुत ही ग्रिम सिचुएशन हो गई, बहुत ही भयंकर सिचुएशन हो गई, ग्रिम सिचुएशन, भयंकर सिचुएशन। डिस्पॉन्डेंसी मीन्स होता है उदासी। डिस्पॉन्डेंसी, दिस पॉन्ड से याद रखिए, दिस पॉन्ड के पास ये जितना भी आदमी बैठा हुआ है यूं यूं करके, ये सब उदासी में है। पॉन्ड मतलब तालाब, दिस पॉन्ड, दिस पॉन्ड के पास देखिए ये सब बैठे हुए, सब उदासी में बैठे हुए हैं, सबका ब्रेकअप हो गया, किसी का कुछ ना हो रहा। तो यहाँ पे डिस्पॉन्ड के पास डिस्पॉन्डेंसी में बैठे हैं, ये है उदासी चरण तालाब। नेक्स्ट वर्ड है बेल फुल मीन्स हो गया खतरनाक। बेल का फल अगर ऊपर से सर पे गिर जाए तो सर फट सकता है, आपके लिए खतरनाक हो सकता है। बेल का फल बहुत ठोस होता है, मतलब पत्थर की तरह। बेल का फल सर पे गिरना बेलफुल हो सकता है।
नेक्स्ट है ओडोरीफेरस। ओडोरीफेरस वो डोरी जो फेरा के समय पंडित जी ने पहनाई थी, बड़ा सुगंधित थी यार, बहुत बढ़िया खुशबू था उसमें। शादी जब होती है तो एक जनेऊ पहनाया जाता है हमारे हिंदू रस्म में, ये मानते हैं। तो वो डोरी जो पंडित जी ने पहनाई थी बहुत है ओडोरीफेरस थी। कौन सा परफ्यूम डाले थे पंडित जी आप? बोले यार छोड़ो यार, तुम्हारा ब्याह हो गया। बोले हाँ बस हो गया, चिल मारो यार। यानी डोरी बड़ी ओडोरीफेरस थी। नेक्स्ट पे आई दोस्तों, अगला वर्ड है दिस इज बेनफुल। बेनफुल का मतलब भी हानिकारक होता है। बेनफुल वन के फूल से याद रखिए, बेनफुल वन के फूल, बेनफुल वन के फूल। वन के सारे फूल तोड़कर आप सूंघ नहीं सकते, कुछ फूल हानिकारक भी होते हैं। हर फूल थोड़ी ना कि गुलाब की तरह खुशबू देगा और आपके दिलो दिमाग को आ, शांति पहुंचाएगा। नो, कुछ फूल ऐसे होते हैं जो बड़े ही बेनफुल होते हैं। तो बेनफुल हो या बेलफुल हो, दोनों का मतलब हानिकारक ही होता। आइए चेक करते हैं फटाफट बच्चों, ये आपके पांचों वर्ड्स लिखे हुए हैं। चलिए चलिए चलिए, ग्रिम की मीनिंग बताइए। गर्मी बहुत ही ग्रिम तरीके से पड़ रही है, यानी कि भयंकर है। डिस्पॉन्ड के पास बैठे हुए ये लड़के सब डिस्पॉन्डेंसी, उदासी चरण। बेलफुल, बेलफुल हानिकारक, ओडोरीफेरस, जल्दी बताइए, सुगंधित, बेनफुल, बेलफुल, बेनफुल हानिकारक। ये हुए आपके। इसमें क्या स्कोर आया out of five? Come on, comments भर जाने चाहिए, भर जाने चाहिए पूरे कमेंट्स इससे। वाओ, आगे बढ़िए। <laughs> नेक्स्ट, लॉसी मींस होता है घटिया। मौसी से याद रखिए कि अरे यार इसकी मौसी इसको बहुत मारती है, बहुत ही घटिया स्वभाव की है, मौसी का स्वभाव लॉसी निकला। सेकंड है मॉकरी मींस हो गया उपहास। इसका पूरा परिवार बिजनेस करता है, ये अकेला करता नौकरी, इसलिए हर कोई इसकी करता मॉकरी। मान लीजिए एक परिवार है, बनिया परिवार, गुजरात से मान लीजिए कोई है, उसका पूरा खानदान बिजनेस है, सब बड़ा बड़ा बिजनेस कर रहे हैं, एक आदमी कहीं पे बारह हजार की नौकरी कर रहा है, तो आप सारे लोग अगर बिजनेस कर रहे हैं, इकलौता नौकरी है, तो आदमी उसकी उपहास में जाएंगे, तो कर रहा नौकरी इसलिए कर रहे लोग इसकी मौकरी। नेक्स्ट है मिस एंथ्रोप मीन्स होता है जो इंसानियत को नफरत करे। मिस का मतलब होता है हेट करना, एंथ्रोप मीन्स होता है मैनकाइंड। ये दो रूट है, रूट वर्ड है ये। मिस एंथ्रोप का मतलब हो गया जो मैनकाइंड को नफरत करे। नेक्स्ट है मिसोजिनिस्ट। मिस का मतलब क्या बताया मैंने, हेट करना, और गाइन मीन्स होता है महिला, फीमेल। जो महिला से नफरत करता है उसको मिसोजिनिस्ट कहते हैं। नेक्स्ट है मिसोगेमिस्ट। मिस का मतलब होता है हेट करना और गेमी मतलब होता है शादी, मैरिज। जिसको शादी से नफरत है उसको मिसोगेमिस्ट कहते हैं, शादी से नफरत करने वाला। चलो चेक करिए फटाफट। लॉसी का मतलब लॉसी का मतलब मौसी बड़ी लॉसी स्वभाव की घटिया, मौकरी कर नौकरी तो कर रहे सब इसकी मौकरी, मौकरी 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 का मतलब उपहास, मजाक उड़ा रहे हैं। मिसएंथ्रोप, मैनकाइंड हेटर, मिसोजिनिस्ट, महिला हेटर, मिसोगेमिस्ट, शादी हेटर, ये हो गए आपके सारे ऑप्शंस। कम ऑन एवरीबॉडी, मेरे साथ आपको स्कोर बताना पड़ेगा, स्पीड आपको मेरे साथ मैच करनी पड़ेगी। आप ये नहीं कह सकते सर स्पीड ज्यादा है, नो, स्पीड ज्यादा नहीं है, आपको स्पीड अपनी थोड़ी बढ़ानी पड़ेगी दोस्तों, ठीक है। चलो आगे बढ़िए बच्चों। अगला है बी लिटिल मीन्स हो गया किसी को नीचा दिखाना। बी लिटिल, आप किसी को कह रहे हो बी लिटिल, मुझसे बी लिटिल, लिटिल हो मुझसे तुम, बी लिटिल मतलब उसको नीचे अपने रखने की सोच रहे हो, आप नीचा दिखा रहे हो उसे। सेकंड वर्ड है एलाक्रिटी मीन्स हो गया जल्दी जल्दी कोई चीज को करना। एलाक्रिटी को कलाकृति से याद रखिए। बहुत बार ऐसी वीडियोस आ जाती है जहां पर एक आदमी के सामने बोर्ड होता है, ऐसा दो हाथ में ब्रश लेता है, ब्रश ऐसे पेंट में बोरता है और यूं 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 करके यूं यूं करके यूं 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 करके कलाकृति बना देता है। यानी उसने कलाकृति बड़ी ही अलाकृति से बनाई, जल्दी जल्दी की उसने। नेक्स्ट है <clears throat> डिस्परेज मीन्स होता है नीचा दिखाना। डिश पर आज गवर्नमेंट को डिस्परेज किया जा रहा है, नीचा दिखाया जा रहा है, कह रहे हैं ये गवर्नमेंट किसी काम की नहीं है, ये गवर्नमेंट ये है, ये गवर्नमेंट वो है। तो डिश पर आज, डिश टीवी, डिश एंटीना जो घर में लगा होता है, वहां पे आज डिस्परेज कर रहे हैं गवर्नमेंट को। अगला वर्ड है दिस इज बेनिसन मीन्स होता है आशीर्वाद। बनिया लोगों के जो सन होते हैं, कोई बड़ा उनके घर में आता है तो उनका पैर छू के उनसे बेनिसन प्राप्त करते हैं, अर्थात आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। बनिया के सन बेनिसन। जैसे हम भी बनिया हैं तो जब हम अपने गांव में रहते थे तो कोई भी बड़े बुजुर्ग आते थे घर पे, तो हमारे बाबा जी थे, वो कहते थे चलो पैर छुओ, तो हम बनिया के सन पैर छू के बेनिसन प्राप्त करते थे, यानी आशीर्वाद आशीर्वाद आशीर्वाद। नेक्स्ट वर्ड है <clears throat> डेमोलिशन मीन्स होता है विनाश। एक इंसान ने जिंदगी भर मेहनत करी, फिर उससे कुछ गलती हो गई जिससे कंपनी ने उसका डिमोशन कर दिया और उसके करियर का डेमोलिशन हो गया। डिमोशन कर दिया, करियर डेमोलिशन हो गया। चलो चेक करते हैं फटाफट पांचों वर्ड्स बताइए। बेलिटिल का मतलब नीचा दिखाना, एलाक्रिटी मींस जल्दी जल्दी करना, तत्परता से, डिस्परेज मींस नीचा दिखाना, बेनिसन आशीर्वाद, डेमोलिशन तबाही। क्या बात है, आउट ऑफ फाइव स्कोर बताइए। मैं गारंटी के साथ कहता हूं ये सारे वर्ड्स आपको रट जाएंगे यहां पे ही, आपको कहीं टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सौ के सौ परसेंट आपको यहीं पर रट जाएगा। राइट एवरीबॉडी? हाँ जी, एक बार दोबारा जब आप इसको रिवाइज कर लेंगे तो और अगर कहीं पर थोड़ी बहुत गुंजाइश होगी ना, वो भी क्लियर हो जाएगी, गुंजाइश भी दूर हो जाएगी। चलो बच्चों, अगला है बेटिट्यूड मीन्स होता है परम आनंद।
जिसके कहते हैं वो परिवार बहुत ही सुखमय रहता है जिसके यहां पहला बच्चा बेटी होता है। तो बेटी अगर है आपके यहां तो उसका एटीट्यूड ऐसा होता है कि आपको हमेशा बेटीट्यूड देता है, परम आनंद देता है। बेटी का एटीट्यूड पिता को हमेशा बेटीट्यूड देता है, परमानंद। बैडीनेज मीन्स होता है मजाकिया। बड़ा नाज है मुझे कपिल शर्मा पर क्योंकि उसका स्वभाव बैडीनेज है। बड़ा नाज है हमें कपिल शर्मा पर क्योंकि उसका स्वभाव बैडीनेज है, बैडीनेज है, बैडीनेज है, यानी कि मजाकिया है। नेक्स्ट वर्ड है दिस इज डेरोगेटरी का मतलब है बहुत ही निंदात्मक। डेरोगेटरी, डेरोगेटरी, डेरोगेटरी। एक आदमी को बोला गया लीजिए माइक, आप जाइए इंट्रोडक्शन दीजिए, तो वो वहां पर स्टेज पे खड़े होकर डर रहा था। तो एक ने कहा अगर डरोगे तो हमारे इस प्रोग्राम का बहुत ही ज्यादा निंदा होगी और तुम्हारा कार्य तो निंदात्मक होगा ही होगा। तो डरो नहीं, कॉन्फिडेंट हो और बढ़िया स्पीच दो। डरोगे तो जमाना तुम्हें निंदात्मक नजर से देखेगा। एक दूसरी ट्रिक क्या बनाई, डरोगे दरोगा, दरोगा से याद किया कि दरोगा जी जो है वो हमेशा डेरोगेटरी स्टेटमेंट बोलते हैं, निंदात्मक बोलते हैं, किसी से प्यार से पेश ही नहीं आते। दरोगा जी बन गए तो हमेशा एकदम डेरोगेटरी नजर से दूसरों को देते हैं, देखते हैं। अगला वर्ड है एनिमोसिटी, मींस दुश्मनी होता है। आनी की मौसी ने पूरी सिटी में एनिमोसिटी ले रखी है। आनी की मौसी पूरी सिटी में हर किसी से एनिमोसिटी कर बैठी, दुश्मनी दुश्मनी दुश्मनी। अगला वर्ड है एक्सुबरेंट, एनर्जेटिक, एंथुसियास्टिक, भरा पूरा को कहते हैं एक्सुबरेंट। एक्सुबरेंट, एक्सोबार, एक्सोबार, एक सौ बार, एक सौ बार उसने डिप्स मार दी, एक सौ बार उसने, एक सौ बार वह अपने काम में एक्सुबरेंट हो चुका है, एनर्जेटिक हो चुका है। एक सौ बार उसने डिप्स मार दी और खड़ा हुआ एक्सुबरेंट तरीके से, फिर भी यानी बहुत ही एनर्जेटिक था, बहुत ही एंथुसियास्टिक था। चेक करेंगे फटाफट, बेटिट्यूड का मतलब क्या होगा? परफेक्ट हैप्पीनेस। बैडीनेज की मीनिंग क्या होगी? ह्यूमरस कन्वर्सेशन, मजाकिया। डेरोगेटरी का मतलब निंदात्मक, अपमानजनक। एनिमोसिटी की मीनिंग दुश्मनी। एक्सुबरेंट का मतलब जी हां, दैट इज एनर्जेटिक। आप में से बहुत से बच्चे कह रहे हैं सर हमें भी तो आंसर करने का मौका दीजिए। आप कमेंट में मत लिखो, आप मत लिखो कमेंट में, आप खुद को बता दो बस। जैसे ही मैं बोलता हूं बीटिट्यूड का मतलब, आप बोलो परम हैप्पीनेस। लिखने में टाइम जाएगा, वीडियो शॉर्ट करना है तो आप सभी लोगों के लिए इस तरीके से हम इसको कर रहे हैं, ठीक है। बोल के कर लो, लिख के मत करो, ना लिखो कमेंट में अभी। चलो इसमें अब लिखो केवल अपना स्कोर, केवल ये लिखो क्या स्कोर आया। आगे बढ़ते हैं बच्चों। एंट्रीपिड मींस हो गया फियरलेस, यानी कि साहसी, बहुत ही डेयरिंग। एंट्रीपिड, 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 एंट्री के समय वो पिटा।
इसकी अलग ट्रिक बना रहा हूं मैं। एंट्री पिट, एंट्री किया और पिट गया, फिर भी वापस नहीं लौटा, फिर एंट्री कर रहा है। बंदा बहुत ही एंट्रीपिड है, बहुत ही डेयरिंग है, हिम्मती है। एफिनिटी मींस होता है आकर्षण, आपकी नीति, एफिनिटी। आपकी नीति में ऐसा क्या है कि सारे लोग, सारे जमाने के लोग उसकी तरफ खींचे चले जाते हैं। आपकी नीति में कुछ ना कुछ एफिनिटी जरूर है, कुछ ना कुछ एफिनिटी यानी आकर्षण, आकर्षण, आकर्षण। नेक्स्ट वर्ड है रोटंड, मींस होता है गोल या मोटा। आदमी रोटी बनाता है, कैसे बनाता है? गोल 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 गोल, रोटी का शेप गोल गोल, रोटी का शेप गोल गोल, दादू का चश्मा गोल गोल, दादू का पेट गोल गोल। बच्चे गाते हैं ना ऐसे गाने, तो रोटंड मीन्स हो गया गोल गोल। इंपेरियस होता है अभिमान, एरोगेंट। इंप्रेस, ये उसको इंप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, कभी उसको रोज देता है, हाय मुझसे दोस्ती करोगी, हाय मेरा टेडी बियर लोगी, हाय मेरा वैलेंटाइन बनोगी, ऐसे कर रहा था। लेकिन महिला, महिला तो महिला, उसमें बहुत ही ज्यादा ये इंप्रेस करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो महिला पूरी तरीके से इंपेरियस है, एरोगेंट है, घमंडी है, बिल्कुल भी बात नहीं करती, हर बार उसका टेडी बियर फेंक देती है। <laughs> चलो आगे आ जाओ। अगला है सेनिलिटी, मीन्स होता है बुढ़ापा। सेनिलिटी को सनी लेटी से याद रखिए। सनी नाम की एक लड़की है, हमेशा लेटी रहती है, काहे? काहे कि उसका बुढ़ापा आ गया है, अब वो डांस नहीं कर सकती है, हाँ बेबी डॉल नहीं बन सकती है, तो सनी अब लेटी रहती है, उसका बुढ़ापा आ गया है, सेनिलिटी। चेक करो फटाफट बच्चों, फटाफट चेक करो। एंट्रीपिड बहुत ही साहसी, एफिनिटी आकर्षण, रोटंड गोल गोल, इंपेरियस, इंपेरियस अभिमानी घमंडी, सेनिलिटी बुढ़ापा। क्या स्कोर है इसमें फिर से बताइए, out of five, come on everybody. बच्चों विरिलिटी का मतलब होता है पुरुषत्व, है ना, जिसमें स्ट्रेंथ हो, एनर्जी हो, स्ट्रांग है वो, उसको कहते हैं विरिलिटी। तो जो वीर होते हैं वो विरिलिटी उनमें होता है, पुरुषत्व होता है। जो पुरुष, जो पुरुष वीर हैं वो विरिलिटी उनमें होता ही होता है, पुरुषत्व होता ही होता है। नेक्स्ट है बच्चों ब्लंडर, मतलब बड़ी गलती को ब्लंडर कहते हैं। ये आसान वर्ड है कि अरे बाप रे उससे ब्लंडर हो गया, ये गलती नहीं है ब्लंडर है। ब्लंडर मतलब बड़ी भूल। डैमसेल अविवाहित स्त्री को कहते हैं। डैमसेल को डैमसेल, दम से लड़की वो डैमसेल लड़की, दम से लड़ी वो डैमसेल लड़की, ऐसे कर देखो डैमसेल डैमसेल डैमसेल। एक महिला थी, उसने पूरा का पूरा डैम ही सेल कर दिया। जैसे मोदी जी सब कुछ प्राइवेट कर रहे हैं ना, बेच रहे हैं, तो आपने कहा कि ये महिला तो डैम सेल कर दी भाई, कौन है ये महिला, शादी किससे हुई है इसकी? बोले अभी शादी नहीं हुई, अभी तो वो डैमसेल है। <laughs> बोले शादी हो गई हो तो पति को पकड़े, महिला को पकड़ने में उतना ठीक नहीं है, पति को पकड़े, उससे सब कुछ पैसा वैसा वसूले। तो डैम सेल कर दी, कौन महिला है, पति कौन है इसका? बोले अरे अभी तो शादी नहीं उसकी, वो डैमसेल है। डैमसेल मतलब अविवाहित। अगला वर्ड है पेडलर, मीन्स होता है फेरी वाला, जो पैदल चलता है, पैडल मारता है वो पेडलर होता है। जो साइकिल में पैडल मारता है वो पेडलर होता है, ध्यान रखें। नेक्स्ट वर्ड है ग्लटन, मीन्स होता है पेटू, जो खूब खाए उसको ग्लटन कहते हैं। गोलू टन भर खाता है, गोल हो गया फिर भी अभी भी खाया जाता है, यानी वो बहुत ही ग्लटन है, ग्लटन है, ग्लटन है। ग्लटन मीन्स होता है पेटू, मोटू, पेटू कह सकते हैं। चेक करिए फटाफट। विरिलिटी का मतलब पुरुषत्व, स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ से बना हुआ वर्ड है ना। ब्लेंडर मीन्स बहुत बड़ी गलती। डैमसेल का मतलब अविवाहित स्त्री। फिर है पेडलर मीन्स फेरी वाला। ग्लटन मीन्स बहुत है पेटू आदमी है भाई। चलो इसका स्कोर बताओ। Come on everybody, come on everybody. चालीस ठो याद करा दिया। इकतालीस में डॉट मीन्स होता है भयभीत करना। बच्चा जब शरारत करता है माँ बाप उसको डांटते हैं, बस ऐसा डांटते हैं ना, यानी उसको क्या कर रहे हैं, डांट लगा रहे हैं ताकि बच्चा थोड़ा तो भयभीत हो, बिल्कुल नहीं डरता। नेक्स्ट है फ्रेंड्स मीन्स होता है एन इविल पर्सन। कभी कभी कुछ लोगों को ऐसे फ्रेंड्स मिल जाते हैं, बन जाते हैं जो अच्छे नहीं होते, फ्रेंड्स होते हैं, राक्षस होते हैं, मौके का फायदा, मौका परस्त होते हैं, फायदा उठाने वाले होते हैं। कभी कभी ऐसे फ्रेंड्स बनते हैं जो बड़े फ्रेंड्स होते हैं। नेक्स्ट है माउंटिंग मीन्स होता है बढ़ता हुआ। माउंटिंग का मतलब बढ़ता हुआ, ग्रेजुअली इंक्रीज हो कोई चीज उसको माउंटिंग कहते हैं। माउंटेन से याद रखिए, माउंटेन पर माउंटिंग करते हुए आदमी माउंटेन पे जाता है तो उसको माउंटिंग करना शुरू कर देता है, यानी उसमें चढ़ना शुरू कर देता है, माउंटिंग बढ़ता। वॉल्यूमिनस मीन्स होता है बहुत ही बड़ा, बहुत ही बड़ा। तो जिसमें चीजों का वॉल्यूम ज्यादा होता है अर्थात वो चीज वॉल्यूमिनस हो चुकी है। वॉल्यूम बहुत ज्यादा है अर्थात वो वॉल्यूमिनस है, वॉल्यूमिनस है, वॉल्यूमिनस है। तो वॉल्यूमिनस मीन्स हो गया बहुत ही बड़ा। विजार्ड मीन्स होता है मैजिशियन। विजार्ड को वीजा से याद रखिए कि अरे इन्होंने, इनका वीजा बन गया है, अब ये जाएंगे दूसरे देश और वहां पे अपना जादू दिखाएंगे क्योंकि ये बहुत बड़े विजार्ड हैं। तो वीजा बनवाकर ये विजार्ड बाहर दूसरे देश में अब जाने वाले। चलिए चेक करिए फटाफट। डोंट का मतलब जी हां भयभीत करना। फ्रेंड्स का मीनिंग थोड़ा इविल टाइप का आदमी। माउंटिंग मीन्स चढ़ना। Voluminous very big. Wizard means जादूगर, मैजिशियन। क्या बात है यार, इसमें एक बार स्कोर बता दीजिए। पैंतालीस हो चुके हैं, पांच और बचे। नेक्स्ट पे आई दोस्तों, दिस इज सैंक्सिटी।
सैंक्सिटी का क्या मतलब होता है? सैंक्सिटी मीन्स होता है the quality of being holy, यानी पवित्रता। सैंक्सिटी को साइन सिटी से याद रखिए। एक सिटी बहुत ही शाइन करती रहती है, क्यों? क्योंकि वहां के लोगों में बहुत ही सैंक्सिटी है, पवित्रता है, किसी के बेईमानी नहीं करते, किसी का साथ छल नहीं करते हैं, तो शाइन करती है पूरी सिटी, सैंक्सिटी है हर किसी में। नेक्स्ट है यूनिसन मीन्स हो गया हार्मोनी। तो यूनिसन, यूनिसन उनके सन, उनके सन में आपस में कितना प्रेम भाव है यार, बिल्कुल लड़ाई झगड़ा नहीं करते, उनके सन आपस में मिलजुल के रहते हैं, सब में कितना यूनिसन है, तालमेल है। नेक्स्ट वर्ड है दिस इज कंटेम्पलेट मीन्स हो गया विचार करना। कंटेम्पलेट कौन से प्लेट? एक बेट, एक पिता को अपनी बेटी की शादी करनी थी, अब वो बैठ के कंटेम्पलेट कर रहा है कि कौन सा प्लेट हम खिलाएं लोगों को, चार सौ रुपया प्लेट, तीन सौ रुपया प्लेट, दो सौ रुपया प्लेट, आठ सौ रुपया प्लेट, कौन सा प्लेट खिलाएं, वो कंटेम्पलेट कर रहा है, विचार कर रहा है, होटल से शादी करना है। अगले पे आइए दोस्तों, अगला वर्ड है अबॉर्टिव मीन्स होता है निष्फल। अबॉर्टिव, एग्जाम का माहौल था, समय था, और एक बच्चा टीवी देखा देख मचाया, रिजल्ट आया फेल। पिता ने कहा अब और टीवी देखेगा बेटा तो ऐसे ही फेल होएगा, अब और टीवी देखा तो फेल होगा, निष्फल होगा, निष्फल होगा। अगला और अंतिम वर्ड है इरेडिकेट। इरेडिकेट मींस हो गया रिमूव करना, पूरी तरीके से खत्म कर देना। जो भी एरर है इस कंटेंट में उसे पूर्ण तरीके से इरेडिकेट करिए। इरेडिकेट, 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 यानी उसको उखाड़ फेंकिए। यह था लास्ट वर्ड। आज ये इसको फाइनल चेक कर लेते हैं। सैंक्टिटी का, सैंक्टिटी का काम, क्या मतलब है? इसका मीनिंग है पवित्रता, यूनिसन, तालमेल, कंटेम्पलेट, विचार करना, अबॉर्टिव, असफलता, एंड लास्ट है इरेडिकेट का मतलब है रिमूव या डिस्ट्रॉय करना कोई चीज को कंप्लीटली। क्या बात है यार, फाइनली आपका स्कोर आउट ऑफ फाइव बताइए, और अगर हो सके तो आउट ऑफ फिफ्टी तो बता दीजिए, अगर याद हो, पॉसिबल हो तो। याद होगी किसमें कितना हुआ। आउट ऑफ फिफ्टी क्या स्कोर आपका आया, हमें कमेंट में जरूर बताएं प्यारे बच्चों। कैसा लगा आपको ये पर्टिकुलर सेशन? मैं आप सभी लोगों के कमेंट जरूर पढ़ूंगा, आप अपना ओपिनियन जरूर दें। हमने थोड़ा स्पीड इसलिए रखी ताकि वीडियो बहुत लंबा ना जाए, आप कम वीडियो, वीडियो की लेंथ छोटी ही रहे, कंटेंट आपको ज्यादा मिल जाए, राइट एवरीबॉडी? इसलिए थोड़ी स्पीड ज्यादा रखी है। आप तो वीडियो दोबारा भी देख सकते हैं, पॉज करके नोट कर सकते हैं, आपको लाइव नोट करने की जरूरत नहीं थी, आराम से पॉज करके बाद में नोट कर लीजिएगा। लेकिन वर्ड्स याद हुए कि नहीं, हमें कमेंट में जरूर बताइएगा दोस्तों, ठीक है। और ऐसे ही अगर वर्ड्स आपको चाहिए तो आप अपना रिस्पॉन्स दीजिए, इस वीडियो को अपने तक ही नहीं अपने साथियों तक भी पहुंचाइए, उन सभी को, उन सभी के साथ इस वीडियो को पहुंचाइए सो that वो भी देख सकें। और ये वीडियो को जितना ज्यादा बच्चा देखेगा मुझे मोटिवेशन मिलेगा इसका अगला पार्ट आपके लिए लाने के लिए। चलिए दोस्तों, सेशन को यहीं पर एंड करते हैं। उम्मीद करता हूं आप सभी को काफी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो अपना रिस्पॉन्स जरूर दें कमेंट बॉक्स में। Thank you very much for joining this session. Thank you very much.